ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया हार्ट शेप का 2 tier cake मैंने बनाया है और इसे मैंने बनाया है बिना मोल्ड के। आज मैं इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। Welcome back to my kitchen, मैं हूँ रामेश्वरी।
सबसे पहले
cake बोर्ड पे थोड़ा सा क्रीम लगा लेंगे जिससे कि cake अपनी जगह पे फिक्स रहेगा। अब इसमें हमें सबसे पहले sugar syrup अप्लाई करना है और इसके बाद इसमें हम क्रीम अप्लाई करेंगे। तो मैंने cake स्पंज के तीन लेयर कर लिए हैं और इसके बाद इसे थोड़ा सा हम फिनिश कर देते हैं और इसके बाद सेकंड लेयर रखेंगे। तो जो कुछ टूटा हुआ था cake तो उसे मैंने यहाँ सब सेट कर दिया है। आप भी इसी तरीके से कीजिए और इसके बाद इसमें हम sugar syrup फिर से अप्लाई करेंगे, फिर से इसमें क्रीम लगाएंगे। और cake स्पॉन्ज की जो रेसिपी है उसे मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं।
इसी तरीके से हम cake को पूरा कवर कर लेंगे और फिर इसमें साइड में भी क्रीम लगा के इसे हमें पूरा कवर कर लेना है।
cake को मुझे शाम को सात बजे देना था और ऑर्डर मुझे एक दिन पहले ही मिल गया था, तो मैंने एक रात पहले ही इस cake को तैयार कर लिया था और इसमें ये सारे काम करके फिनिश कर दिया था इसे और फिर इसे फ्रिज में रख दिया था। बाकी के काम मैंने बाद में किए। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे पहले राउंड शेप में कवर कर दिया है और उसके बाद इसे कट करने के लिए मैंने इसे सेंटर मिलाकर इस इस तरह से निशान लगा लिया है और फिर इसे बीच से सेंटर का कट मिलाऊंगी और फिर इस तरीके से इसमें निशान लगा लिया है मैंने चाकू से। अब यहीं से इसे मैं कट कर दूंगी। अब इसे यहाँ से कट करके हमें पीछे ले जाना है। तो इस तरीके से थोड़ा आराम से इसे उठाकर चाकू की हेल्प से और इसे ले जाके पीछे लगा दीजिए और बस अब इसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे तो यहाँ पर आराम से सेट हो जाएगा। और अब चारों तरफ से इसे अच्छे से क्रीम से कोट कर देना है।
तो अब आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से हमने इसे हार्ट शेप में बदल दिया है।
तो इस तरीके से मैंने इसे फिनिश कर लिया है। अब आप देख सकते हैं। ऐसे ही मैंने एक छोटा cake और तैयार किया है, उसे भी मैं इसी तरीके से कट करके एक छोटा हार्ट शेप का cake तैयार कर लूँगी। तो इसे भी यहाँ से कट कर लूँगी मैं। इसे मैंने सेंटर मिला के इसे निशान लगा लिया है। इसे कट करके इसे पीछे ले जाएंगे और ठीक उसी तरीके से हम इसे बना लेंगे जैसे हमने पहले एक cake तैयार किया है बड़ा वाला, ऐसे ही हम इस छोटे cake को भी तैयार कर लेंगे। तो इसे यहाँ से जब आप पीछे ले जाए तो थोड़ा सावधानी से इसे काम करिए क्योंकि ये टूट भी सकता है। और सुबह मैंने थोड़ा इसे ये तैयारी की, मैंने cake का फॉन्डेंट से इस तरीके से कुछ लेटर्स बना लिए हैं और कुछ नंबर बना लिए हैं और कुछ हार्ट शेप बना लिए हैं, कुछ बड़े कुछ छोटे। इन्हें मैं cake के ऊपर लगाऊंगी। तो अब इसे मैं असेंबल करने वाली हूँ। तो छोटे cake को उठाकर मैं बड़े cake के ऊपर रखूँगी। तो थोड़ा आराम से इस काम को कीजिए, एक बार तय कर लीजिए कहाँ रखना है cake, उसके बाद इसे आप आराम से उसी जगह रखिए जहाँ आपको रखना है। तो मैंने इसे इस तरीके से रख दिया है।
मैंने इसे सेंटर में नहीं लगा है, थोड़ा सा साइड में रखा है। इसके बाद मैं यहाँ पर रिबन लगा रही हूँ, सेटन रिबन। इस तरीके से रिबन लगाने से cake में बहुत अच्छा लुक आ जाता है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा cake दिखने लगा है अब। इसमें बहुत कुछ ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है, बहुत सारा डेकोरेशन और बस आसानी से ये हो जाता है और बहुत अच्छा इससे दिखता है cake. इसी तरीके से मैं ऊपर वाले cake में भी लगा दूंगी। तो इसके ऊपर बस अब थोड़ा सा काम और बचा है जो मैंने लेटर्स तैयार किए, क्योंकि ट्वेंटिएथ एनिवर्सरी का cake है इसलिए मैंने ट्वेंटी बनाया है। और उसके बाद छोटे-छोटे मैंने कुछ हार्ट शेप बना लिए हैं, कुछ बड़े कुछ छोटे, तो उसे मैं अपने हिसाब से इस तरीके से लगा रही हूँ। आप यहाँ अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो मैंने वहाँ पर इनका लेटर भी बनाया हुआ है जो उनके नाम थे। तो देखिए फ्रेंड्स, cake तैयार हो चुका है। कितना सुंदर लग रहा है ये cake और ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो गया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching.